जमीन से जुड़ा ये आदमी जमीन पर बैठने से नहीं हिचकी जाता। माटी से प्यार करने वाले आदमी को सड़क की धूल लग जाने की चिंता नहीं होती। ये बात टीम इंडिया के पुर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी ने कई बार साबित किया है। इस तस्वीर को ग जनों कार और बाइक्स हैं। अब शायद ही यकीन कर पाएंगी कि एक छोटी सी बच्ची के साथ खेद की पकडंडी में बेहद ही साधारन तरीके से बैठा ये आदमी क्रिकेट जगत का सबसे असाधारन और सफल कप्तान महेंदर सिंग धोनी है। ये तस्वीर राजधानी राची से 80 किलोमीटर दूर जंगल के बीच बसे एक सुदुरवर्ती गाउं में खिची गई है। जारखंड के सबसे बड़े टेक्स पेर धोनी इन दिनों इस गाउं में अपना इलाज करवाने जाते हैं। ये खबर आम हो चुकी है लेकिन ये तस्वीर बहुत खास है। उनके साथ दो लड़कियां खड़ी हैं। दरसल सडक पर जो गाड़ी खड़ी है धोनी उसमें ड्राइबर की बगल वाली सीट में बैठे थे। वहीं पास से गाउं की ये लड़कियां गुजर रही थी। धोनी दिखे तो इन लड़कियों ने रोका और तस्वीर खिचव की गई। जब इस दुनिया में थोड़ी सी काम्याबी लोगों के सिर चड़ जाती है कौन कह पाएगा कि इस तस्वीर में जो सक्स खड़ा है उसने अपनी जिंदगी में वो सब हासिल कर लिया है जिनका करोडों लोग ख़ाब भी देखने की हिम्मत नहीं जुटा पाते। धोनी की सादगी देख कौन कह पाएगा कि इस तस्वीर में ICC की तीनों ट्रॉफियां जीतने वाला 200 विजेता कप्तान खड़ा है। कहना गलत नहीं होगा कि धोनी ने अपनी अब तक की जिंदगी में केवल ट्रॉफियां और पैसा ही नहीं कमाया बलकि लोगों का प्यार भी कमाया है। ये उनकी मुसकुराहट में दिखता है। अब आपको तीसरी तस्वीर दिखाते हैं। धोनी अपना 41 जनमदीन मना रहे हैं। अपने ही जनमदीन पर फैंस के लिए तस्वीरें दर असल धोनी दुआरा दिया गया प्यारा सा तौफा है। उसमें पाकिस्तान दौरे में मैन अप्दा सीरी जीतने के बाद पिता धोनी से कहते हैं। अच्छा कर रहे हो, खूब आगे बढ़ो और सुनो, इस अब कपार पर मत चड़ने देना। लगता है महिया पिता का वो बात नहीं भूला। जिस कैप्टेन कूल को खेल प्रेमी अपने कपार पर चड़ाई रहते हैं, उसने काम्यावी को सच में अपने कपार पर चड़ने नहीं दिया। धोनी में आज भी राची के किसी गली में क्रिकेट खेलता प्यारा सा महिया रहता है। कर दो